नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बड़ी से बड़ी पथरी को भी जड़ से ख़त्म कर देगा एक रुपए का नींबू। ये है आज का टॉपिक आप सभी के लिए। किडनी और पथरी जैसी बीमारियों का होना आज की एक आम समस्या हो गई है। इसका कारण यह होता है कि कई बार नमक, मिनरल्स और अन्य पदार्थ किडनी में जमा हो जाते हैं, जिससे वह किडनी की पथरी का रूप ले लेते हैं और कई बार इस तरह की समस्या से जूझते हुए व्यक्ति को ऑपरेशन कराने तक की भी नौबत आ जाती है। और कुछ मामले ऐसे भी होते हैं जिसमें किडनी की पथरी अपने आप निकल जाती है और जबकि कुछ मामलों में दवा की आवश्यकता भी पड़ती है। शरीर में पथरी के कुछ टुकड़े तो मूत्र मार्ग से निकल जाते हैं, लेकिन कुछ टुकड़े नहीं निकल पाते हैं। इस तरह की बीमारियों से लड़ने का बेहतर इलाज होता है नींबू का रस, जो इस गंभीर बीमारी से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। इस दर्द से राहत पाने के लिए नींबू का रस एक प्राकृतिक उपचार हो सकता है। नींबू में vitamin C, thiamine, riboflavin, pantothenic acid, iron और मैग्नीशियम का एक अद्भुत मिश्रण पाया जाता है। इसके अलावा इसमें fibre, vitamin B six, calcium, potassium और तांबा, साथ ही फोलेट और पोटेशियम होते हैं। टेंजी का स्वाद इसमें मौजूद एसिटिक एसिड से जैसे तत्व पाए जाते हैं। नींबू के रस में काफ़ी उच्च मात्रा में सिट्रिक एसिड होता है, जिसके प्रभाव से किडनी में मौजूद कैल्शियम और ऑक्सालेट की पथरी घुल जाती है। दो नींबू का रस, जी हाँ, नींबू के रस में मौजूद साइट्रिक एसिड मूत्र की अम्लता को बढ़ाकर गुर्दे की पथरी को गांठ बनने से रोकता है। पोटेशियम साइट्रेट गुर्दा की पथरी के उपचार के लिए सबसे उपयुक्त साइट्रिक एसिड का एक रूप है। दो से चार और नींबू का रस गुर्दा के स्वास्थ्य के लिए दैनिक आवश्यकता को पूरा करने के लिए पर्याप्त साइट्रिक एसिड प्रदान करता है। इसे दूर करने के लिए आप नींबू के रस को सीधे या गर्म पानी में शहद के साथ या नींबू पानी के रूप में ले सकते हैं। आपको नींबू केवल पीने में बहुत ज़्यादा खट्टा लगता है तो आप पानी में शहद मिला सकते हैं, जिससे कि इसका स्वाद भी अच्छा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तो इस प्रकार से आप अपने लीवर की पथरी को बाय बाय बोल सकते हैं नींबू के सहारे। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।